बहुत मीटा है एपल भी और तुम्हारा बहाना भी लेकिन बात एकदम क्लियर है ओके जवाब नहीं तो पत्ता नहीं बोलो कि मेरा हक है पिद्दू के खिलाब किसी को बोलने का कोई हक नहीं है हक बनता है पापजी मेरा हक बनता है भाई साल पले उसे जो गल्ती की थी ना उसकी सजाम मैं अभी भी भूगित रहा हूँ अभी भी देख कुमो वो तो पश्मिना की रजामंदी चाहती है प्यार के लिए प्या करना तो क्या पाबाजी मैं जिसे पियार करता था उसे शादे नहीं करना जाता था करना जाता था मैं आरे गया था मैं वहां हाथ चोले मैंने मैं गिडगड़ाया उनके सामने पर नहीं माने ना बद्र मद्राई से अपने रिष्टा जोड़ना चाहेगा बद्र आप देखRE है क्या गले पड़ गया मेरे आपकर ये रिस्ता हो जाता है पापाजी तो हमारी कोई इजित वापस आ जाएगी पश्मीना को भारत से शादी करनी होगी याद है तुम्हें मैंने अपने पापा के बारे में बताया था हाँ यही ना कि उन्होंने तुम्हारी मॉम को छोड़ दिया था है तुम शायद उन्हें जानती तक नहीं हो मेरे पापा मुझे भी नहीं जानते उन्हें यह भी नहीं पता था कि मेरी मम्मी प्रेग्नेंट है मेरी मम्मा अकेली रह गई थी क्या मैं पूछ सकता हूं कि तुम्हारे पापा ने तुम्हारी मॉम को डिवोर्स क्यों दिया उनका डिवोर्स नहीं हुआ क्योंकि उनकी कभी शादी नहीं हुए थी क्योंकि झाल रिलब कुम्हारे झाल झाल यूनो, मेरे मॉम और डाड कई सालों से साथ में हैं, शादी शुधा भी हैं, लेकिन मेरे डाड ने मेरी मॉम से ज़्यादा अपनी शराब से प्यार किया है। आँखें बंद करके बताओ, हसानी होगी। बच्पन से मुझे मेरी मॉम नहीं भाल है। बच्पन ज्यादा मिला नहीं मुझे कभी। क्यूंकि सोला साल का था मैं जब मैंने बिजनिस जॉइन कर लिया था। बस तब से लेके आज तक मैं काम कर रहूँ। एक अंकल है मेरे। अवी अंकल। उन्होंने बहुत सहरा दिया। और तुम्हारे पापा। आज फिर एक बड़े से शराप के गलास के साथ। उनकी सुभा की शुरुआत हुई है। अगर वो तुमसे बात करे और ठीक करने की कोशिश करे तो करने दोगे। तुम करने दोगी। अगर तुम्हारे पापा लोटाएं तु। नहीं। तुम्हें कभी अपने पापा को ढूड़ने की कोशिश की। मतलब कभी जानना नहीं चाहा की वो कहा है। वो कश्मीर में किसे लाके से थे। वो कश्मीरी नहीं थे। वो तूरिस थे। अब समझे कौल साब। समझा। कि क्यों तूरिस्ट से तना डरती हो। तूरिस्ट से डरती नहीं। उन से दिल लगाने से डरती हू। और अगर लग गया तो। किसी टूरिस्ट दिल नहीं लगने दूगी। कभी दी लगने दूगी। और अगर लग गया तो छोड़ दूगी। जिस प्यार पर तुमको इतना भरोसा है, उस प्यार को छोड़ दोगी। तुम तो भरोसा नहीं करते ना। तो तुमें क्या फर्फ पड़ता है। मैं निभाओं या धोका दू। दूगा तो मेरी मौम को मिलाए, पश्मीना। उन्होंने मेरे पापा से बहुत प्यार किया। लेकिन उसी प्यार ने उने कमजोर मना दिया। प्यार... प्यार बांद देता है, पश्मीना। नहीं, कौल साम। प्यार आजाद कर देता है। तुम जैसे हो, तुम्हें वैसे ही रहने देता है। प्यार कभी बांदता नहीं है। ना जूट, ना फरेव। कुछ भी नहीं होता है प्यार में। तो अगर तुम्हें ऐसा प्यार मिल गया। तो भी क्या तुम उससे छोड़ दोगी। हाँ, अगर वो प्यार किसी टूरिस्ट के लिए हुआ तो छोड़ दोगी। तांक गॉड, मैं टूरिस्ट नहीं हुआ। मैं तेरा हुआ, तु हुई मेरी धड़कन को एक हुई। हमें चलना चाहिए। क्यों कॉल साथ ? क्या क्यों ? ऐसे क्यों का तुमने की थैंक गॉड में टूरिस्ट नहीं हुँ। पहले तुम बताओ, तुम क्यों प्रूफ करना चाहती हो कि मैं टूरिस्ट नहीं हूँ। पहले मैंने पूछा ? I don't care, मुझे जवाब चाहिए। क्योंकि मैं टूरिस्ट से दिल नहीं लगा सकती ? साफ साफ शब्दों में बोलो पश्मीना। इतने बड़े बिजनस्मेन हो फिर भी ? नहीं समझ रहा, तुम से सुनना चाहता हूँ। तुम क्यों चाहती हो कि मैं टूरिस्ट ना निकलू हूँ। जवाब दू। तुमने खुद ही कहा था ना कि प्यार इंसान को कमजोर बना देता है ? बस वही नहीं करना चाहती थी। इसलिए कभी किसी टूरिस्ट से महबत नहीं की। जब-जब किसी को देखके लगा कि ये वही है तो बस मन में एक ही सवाल आता कि कहीं ये टूरिस्ट तो नहीं है ? बस इसलिए बस इसलिए प्रूफ करना चाहती थी। तुमसे दिल लग चुक है कॉल साथ सुचुप मियोन शिकर I love you, कॉल साथ I love you I love you I love you, कॉल साथ I love you कुछ का तुमने ? मैंने कॉल साथ सुना अभी तो तुम यहां थे वहां कैसे ? तो मैंने कहना चलते हैं फिर में आगे बढ़ गया ? मुझे लगा तुम पीछे आ रहे होगी और पलटके देखा तो तो तुम अकेले खड़े-खड़े कुछ बढ़ बढ़ा रही थी तुम ठीक हो न ? पश्मीना तु फिर से दिवानी बन गई ? तुने कॉल साथ को कुछ बोला ही नी ? यह सब सपने में बोल दिया ? क्या मैं यह सपना देख रही थी है ? हलो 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 पश्मीना ? तुम फिर से अकेले अपने आपसे बाते कर रही हो ? थोड़ा डर लग रहा है मुझे देख कर क्या कहा तुमने ? तुम बड़ बड़ा रही हो ? तुमने अभी अभी कहा न ? थैंक गॉड में टूरिस नही हो ? हाँ तो ? लेकिन तुमने कहा क्योंकि थैंक गॉड में टूरिस नही हो ? जोक था ? जोक ? तुम्हे तुम्हारे ही स्टाइल में समझाता हूं वो कहना सेनो रेटा बड़े बड़े शहरों में छोटे-छोटे जोक होते रहते हैं तुम नहीं समझोगे ? क्योंकि ? मामूली से छोटे से कस्पे में रहने वारे टूर गाइड हूं ना ? हाँ ? मुझे कहा समझ में आए कि तुम्हारे बड़ी-बड़ी बाते ? मामूली तो तुम बिलकुल नहीं हो मिश्मीना ? तुमने मुझे अपने आप से मिलवाया है खुट से रूबरू करवाया है मामूली और तुम ? बिलकुल नहीं तुम तो मेरे लिए मसीह हो वो क्या कहते है उसे ? एंजल यौर अन एंजल पश्मीना सुरी वो फारिष्टे होते है ओ, राइट हाँ चलो तुम्हारा मैसीह तुम्हें तैसिलदाश मिलवाना चाहता है नेकी और पूछ-पूछ लेट्स गो पश्मीना तु सच में दीवानी हो गई है तुने सपने में क्या बोलती है कॉल साब को ? I love you भी बोलती है अफकॉस वो मुझे प्यार करती है अच्छा क्या अच्छा यकीन है मेरी बात पर अरे उसकी मम्मी को नहीं बता और अपनी मम्मी को यह बात है कौन बताता है वो सब तो ठीक है यार पर श्यगून की थाली वापस भेज़ दी गई कोई तो बात है कुवास ना बंद का पश्मीरा मुझे पसंद करती है यकीन नहीं आजाना तुम्ही वेट इंड वाच वो खुद कहें कि कि शी लाइक्स में पश्मीरा मेरी है सिफ मेरी आज आओ तेसीलदर का उफिस बनना हो जाए यह थे ए यह हलो तुम फिर कुछ बड़रा रही थी कुछ बोल रही थी न मैंने तो उच कh बहाई ही नी लगते है तो आपरे कान बजरे है ऐसे कैसे कान बजरे मैंने सुना तुम मेरे बगल से जब्मन कर्ण और तुम्हारा फोन भी बजरे है इक्स्क्यूज मी मॉम यह प्लीस कॉंटिनुए ओके हाई मॉम राख हाफ था दुरानी की रील कैंसल कर दी हाँ मॉम मॉम वो आत्मी सही नहीं है वो यहां के लोकल लोगों के साथ जोर जबरतस्ती करके इल्लीकली उनकी हाउस बोट्स छीन रहा हो इसलिए अवी अविनाश को बताया तक नहीं? मॉम वो दुरानी मेरे होटेल अगया था और सारी बाते वही होगी इसलिए अवी अविनाश से बात करने का मौका नहीं लगा अधर इसलिए अविनाश ने प्रॉमिस किया था दुरानी को मॉम अविनाश को पता था कि दुरानी सही बंदा नहीं तो चुपाया उसने हमसे? मॉम तरह रों थिंग सो अविनाश को यह सब बाते पहले सही पता हो अविनाश को पता था कि उने किसी ने गलत इंफोरमिशन दियो जैसे उनको हमारे दादी के घर के बारे में गलत इंफॉर्मिशन मिली थी दादी के घर के बारे? क्या? मॉम उन्होंने कहा था कि घर किसी ने हड़प लिया है इसलिए घर के आसपास सारी तारे लगी हुई है कोई लीगल इशू में फसा हुआ है वो लेकिन मैंने बता किया, ऐसा कुछ भी नहीं है वो वायर्स वहाँ पर आर्वी माल होने लगाई है ताकि कोई भी हमारा घर हडप ना सके दा हाउस इस सेफ बता नहीं मॉम कि अभी अंकल को ये सारी गलत इंफॉर्मेशन कौन फीड कर रहा है बता इंट्रस्चिन और तुम्हें लगता है मैं तुम्से जूड बोला रागव हाँ अंकल लो अंकल आए आए मीन नहीं नहीं मैं जूड बोलता हूं कोई बात नहीं कम से कम तुमारे दिन में मेरे लिए इतनी रिस्पेक्ट तो है बेनेफिट ऑफ डाउट तो दिया तुमने मुझे अवी अवी अच्छली वो तो यह कियाना जाता है कि तुम्हें भी गलत इंफिमेशन मिली है हा ना इस पाइब अंकल आप मुझे गलत समझ रहे हैं हाँ हाँ मही गलत सही तो तुम हो ना तुमसे बड़ा हाँ एक्ष्पीरेंस जादा है लेकिन इस सब कहा मैंटर करता है कश्मीर जाके बदल कहे हो तुम्हागफ कॉन सिखार है तुम्हें इस सब अभी अंकल आप कॉन हो कोई नहीं है वो कोई भी नहीं है वो औरत मेरे सामने उकाद क्या है उसकी एक मामूली सी औरत उसने कैलाश तोरानी के शगुन के साल को मावथ लोड़ा भी हाँ उकाद क्या है उसकी समझती क्या है बहन तेरी अपने आपको मालिक, जिंदा मन किजीं, मालिक, मैं बात करूगा अपनी बहन से, देखेगा मालिक, एक दिन मेरी बहन अपनी बेटी का रिस्ता लेकर नाक रकटे हुए न, आपके पोह में गड़गडा के अपनी बेटी का रिस्ता लाएगी, हाँ, हाँ, तु किसी काम का नहीं है, और वह बेबी? कश्मेरी पठाका? किदर है वो? यहां है बेबी नमस्ते मालिक तू समझतर लगती है मुझे समझा इस अपने पती को अगर यह शादी नहीं हुई अगर वो हाउसपोट मुझे नहीं मिली तो तुम दोनों को रास्ते पे ले आऊँगा पूरे कश्मीर में ना तुमें रहने के लिए चट मिलेगी और ना खाने के लिए रोप लेकिन मालिक वो देल तो कैंसल हो गई है ना? तूझे क्या लगता है अमाशंकर? क्यालाश दुरानी के पास फाइनेंसर नहीं है? है? ऐसे ऐसे लोग कैलाश दुरानी के बिस्नस में पैसा लगाएंगे तू तो कया आओ माशंकर तुझे पूरे कश्मीर में कोई काम नहीं देगा पैसे भी पूरे कश्मीर में को काम देता ही कोन है? बस एक आप जहिल रहे हैं मालिक और एक मैं मालिक मैं क्या कहते हूं ना यह सारी चिंताना आप छोड़ दो और यह सारा काम ना आप बेबी कुसों उपदो हां मेरे पास ना एक तगड़े वाला प्लान है हाने तो तू उस प्लान को नतीजे तक पोँचा हो समझ गई ना तो बेबी क्या प्लान है ते रहा हमारी शादी की इतनी इंसल्ट करने के बाद भी हुमा शंकर तो हमारी हिम्मत कैसी हो रही है बेबी से कुछ भी पूछने की हानी तो बेबी यहले बेबी और बता देना प्लान कमाल है पहली पार जिंदी कि मैं बेबी पैसे ले बार चे लेगे पैसे लिए और बेबी तुम्हारी उस मनूस पहन को मन ना तुपड़ेगा वो फाइन वह बात ने रगव मैं होता कॉनू तुमसे सवा जाब करने बाला है अवी अंकल प्लीस काम डाव अविनाश बात लो झाल रगव कि प्लीस नहीं मोयना मैं एकल आश को बोल देता हूँ के भाई हमें खेध है अच्छ एडाल अगर्षा अधी ल्ग अंकल, प्लीस बिनसन तो मीं अंकल अंकल विनाश से लेकिन विनाश ने हमारे परिवार के लिए क्या क्या किया है भूलना मत राख हम, we have to fix this विनाश ने हमारे परिवार के लिए क्या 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 है विनाश ने शांत हो सकती हो प्लीज, मैं कुछ सोचने की कोशिश कर रहा हूं, ओके? पश्मीना गाना गाना बंद करोगी एक मिनिट के लिए गाना क्यों गारी हो? शांत कर रहे हूं खुटको, वरना मेरे अंदर का जुआला मुखी फट जाएगा जुआला मुखी फट जाएगा तुम इतना हाई पर क्यों हो रही हो? पारा चड़र है मेरा वो आत्मी तुमसे ऐसे कैसे बात कर सकता है? वो आत्मी मेरे अंकल है पश्मीना, अभी अंकल है वो हाँ हाँ जानती हूँ, तुम्हाँ रे मेंटोर, फिलोसफेर, गाइड और क्या-क्या समझते हो तुम तुमसे वो ऐसे कैसे बात कर सकते हैं? पश्मीना तुम उनको बिल्कुल नहीं जानती है प्लीज इस तरह से जज्जमेंट मत दो सब पता है मुझे, सब सुन लिया मैंने वो तुमसे कितना रूडली बात कर रहे थे, पर क्यूँ? उन्हें हक है पश्मीना कैसा हक? पश्मीना, अभी बताया तुमको मैंने जब कोई नहीं थाना मेरे साथ, तब अवी अंकल थे उन्होंने मेरा हाथ पकड़के मुझे सब कुछ सिखाया है काम सिखाया है, मैं आज जो कुछ भी होना सिर्फ उनकी वज़े से हूँ मैं इसलिए उन्हें हक है अच्छा, तो ये हक है उन्हें, कि वो तुमें कुछ भी बोले और तुम सुनते जाओ जब तुम उनकी बात पे सवाल करो, तो तुम्हें वो एहसान फरामोशक है पश्मीना, तुम इसके बारे में कुछ नहीं जाती साब जानती, गैस लाइटिंग कहते हैं इसे गैस लाइटिंग? तुम्हें इतने भारी-भारी इंग्लिश वर्ट्स भी आते हैं क्यूं? नहीं आ सकते हैं, क्या? तुमसे ना बहस करना ही बिकार है, तैंक यू उठा रहा हूं इसके लिए भी इंग्लिश में कहावत है तु अपसिट अपल इन दे कार्ट यानि जो जैसा चल रहा है, उस पे सवाल उठाना जो तुमने अपने अवी अंकल के साथ किया उन्होंने तुम्हारी सुने ने उपर से उल्टा तुम्हें ही सुना दिया तुम यह डिजर्ब नहीं करते कॉल साब अपडेट्स, सब्सक्राइब तो आर चैनल ट्लिक शोलिंक और एंजॉवचिंश वेक्रीज़ आर चैनल